तो दोस्तों, Hurdang का ट्रेलर आ चुका है और ट्रेलर देखने पर यही लग रहा है कि ये मूवी Reservation और कॉलेज पॉलिटिक्स को ध्यान में रखकर बनाई गई है। इस मूवी के मेन किरदार में नजर आने वाले हैं Sunny kaushal, Nushrratt Bharuccha और विजय वर्मा और इसे डायरेक्ट किया है निखिल भट्ट ने। ट्रेलर देखकर कहानी थोड़ी बहुत समझ आती है कि हमें इलाहाबाद के एक कॉलेज का सीन दिखाया गया है, जहां कई सारे स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं क्योंकि वो चाहते हैं कि Reservation हटाया जाए। Sunny kaushal एक स्टूडेंट के किरदार में नजर आएंगे जिसका नाम है विक्रम ठाकुर, जो कि एक आईएएस ऑफिसर बनना चाहता है, लेकिन शायद उसके साथ कुछ चीजें होती हैं जिससे कि वो कॉलेज की राजनीति में उतर आता है। वहीं उनके साथ विजय वर्मा भी नजर आते हैं, जो कि वो भी एक स्टूडेंट का रोल ही निभा रहे हैं, जो कि शायद विक्रम ठाकुर से सीनियर हैं और वो कुछ इस तरह से रहने वाले हैं जो कि विक्रम को इस राजनीति में आने की और कॉलेज के अंदर प्रोटेस्ट करने में मदद करेंगे। एक तरह से वो विक्रम ठाकुर के सपोर्टर बन के उसके साथ खड़े होंगे। वहीं नुसरत भरूचा भी एक कॉलेज स्टूडेंट के रूप में नजर आने वाली हैं और इनका किरदार ऐसा रहने वाला है कि वो विक्रम ठाकुर से प्यार करती हैं और उसके साथ सेटल होना चाहती हैं, लेकिन विक्रम अपनी अलग ही लड़ाई में लगा पड़ा है जिसके कारण वो इन्हीं सब में फंस के रह जाएंगी। इस मूवी का मेन मामला Reservation के इर्द गिर्द ही रहने वाला है और हमें यही देखने को मिलने वाला है कि कॉलेज में इस टॉपिक को लेकर क्या-क्या चीजें होती हैं और लोगों की क्या थिंकिंग है इस टॉपिक को लेकर। अब देखना ये रहेगा कि डायरेक्टर और राइटर ने इस मूवी की एंडिंग किस तरह से लिखी है, क्योंकि इस टॉपिक पे सबके अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यूज हैं। तो क्या वो दोनों को बैलेंस करके खत्म करेंगे या फिर किसी एक साइड की ही बात रखकर मूवी खत्म होगी, यही मूवी में देखने वाली बात होगी। बाकी हम सभी जानते हैं कि Reservation कितना कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है, तो अगर इस मूवी के बारे में ज्यादा से ज्यादा लोगों को पता चलता है तो शायद इसकी हाइप बन सकती है और मूवी हिट होने के चांसेस बढ़ सकते हैं। बाकी एक्टिंग की बात करें तो Sunny kaushal को हमने शिद्दत मूवी में देखा था, जिसमें कि वो एक लवर के रूप में नजर आए थे और उनकी एक्टिंग को काफी पसंद किया गया था। ट्रेलर में जितना दिख रहे हैं उतना देखकर यही लगता है कि उन्होंने एक नए किरदार को निभाने के लिए मेहनत तो करी है और ये मेहनत मूवी देखकर ही पता चलेगी। विजय वर्मा को हमने अक्सर कई मूवीज या सीरीज में एक गुंडे या गैंगस्टर के रूप में देखा ही है, तो इस मूवी में भी उनका वैसा ही किरदार है। नुसरत भरूचा को हमने छोरी मूवी में देखा था, जिसमें कि उन्होंने काफी अच्छी एक्टिंग करी थी, लेकिन शायद इसमें उनका कोई मेन रोल नहीं रहने वाला है और मुझे तो यही लगता है कि वो एक लवर और गर्लफ्रेंड के किरदार में ही सीमित रह जाएंगी। Sunny kaushal विक्की कौशल के भाई हैं और अब मुझे लगने लगा है कि विक्की की तरह सनी भी अपनी एक्टिंग से सबका दिल जीतने में लग गए हैं और अपने भाई की तरह अपनी एक्टिंग से अपनी पहचान बनानी शुरू कर दी है। तो अब आप कमेंट करके बताइए कि Reservation को लेकर आपकी क्या राय है और आप इसे किस तरह से देखते हैं। बाकी ऐसे ही वीडियोस देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें, जिससे कि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। अगर आप मुझे और भी ज़्यादा जानने में इच्छुक हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करें। आपके लाइक और कमेंट से मुझे और भी वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा, बाय बाय और नमस्ते।